बीते सप्ता हमने एक ऐसी उपलब्दी हासिल की जिसने हम सब को गर्व से भर दिया। अपने सुना होगा कि भारत ने पिछले सप्ता 400 बिलियन डॉलर यानि 30 लाग करोड रुपिये के एक्सपोर्ट का टार्गेट हासिल किया है। पहली बार सुनने में लगता है कि ये अर्थ व्यवस्ता से जुड़ी बात है। लेकिन ये अर्थ व्यवस्ता से भी जाधा भारत के सामर्थ, भारत के पोटेंशल से जुड़ी बात है। एक समय में भारत से एक्सपोर्ट का आंकड़ा कभी 100 बिलियन, कभी 1.500 बिलियन, कभी 200 बिलियन तक हुआ करता था अब आज भारत 400 बिलियन डॉलर पर पहुँच गया है इसका एक मतलब यह कि दुनिया भर में भारत में बनी चीजों की डिमान बढ़ रही है दुसरा मतलब यह कि भारत की सप्लाई चेन दिनों दिन और मजबुथ हो रही है और इसका एक बहुत बड़ा संदेश भी है देश विराड कदम तब उठाता है जब सपनों से बड़े संकल्प होते है जब संकल्पों के लिए दिन रात इमानदारी से प्रयास होता है और आप देखिए किसी व्यक्ति के जीवन में भी तो ऐसा ही होता है जब किसी के संकल्प, उसके प्रयास, उसके सपनों से भी बड़े हो जाते है तो सफलता उसके पास खूद चल करके आती है साथियों, देश के कोने कोने से नए ने प्रोड़क जब विदेश जा रहे हैं असम के हेला कांडी के लेदर प्रोड़क्ट हो या उस्मानाबाद के हैंलूम प्रोड़क्ट विजापूर की फल सभिया हो और चंदौली का ब्लैक राइस सबका एक्सपर्ट बढ़ रहा है अब आपको लदाग की विश्व प्रसीत एप्रिकट दुबै में भी मिलेगी और सौधी अरब में तमिलाडू से भेजे गए केले मिलेंगे और सबसे बड़ी बात ये हैं कि नए नए प्रोड़क्ट नए देशों को भेज़ दे जा रहे हैं जैसे हिमाचल ओतराखन में पैदा हुए मिलेट्स मोटे अनाज की पहली खेप डेनमार को निर्याद की गई आंदर प्रदेश के कृष्णा और चितुर जिले के बंगन पनली और सुवन रेखा आम दक्षिन कोरिया को निर्याद किये जे त्रिपुरा से ताजा कढ़ल हवाई रास्ते से लंदन निर्याद किये जे और तो और पहली बार नागा लेंड की राजा मिर्च को लंदन बेजा गया इसी तरह भालिया ग्यहूं की पहली खेप गुजराथ से केनिया और सिलंका निर्याद की गई यानि अब आप दूसरे देशों में जाएंगे तो मेडिंग इंडिया प्रोड़क्स पहले की तुलना में कहीं जादा नजर आएंगे साथियों यह लिस्ट बहुत लंबी है और जितनी लंबी यह लिस्ट है उतनी बड़ी मेक इंडिया की ताकत है उतना ही विराट भारत का सामर्थ है और सामर्थ का अधार है हमारे किसान हमारे कारिगर हमारे बुनकर हमारे इंजीनियर हमारे लगू उद्यमी हमारा हमारा MSME सेक्टर धेर सारे अलग-अलग प्रोफेशन के लोग यह सब इसकी सची ताकत है इनकी महनत से ही 400 बिलियन डालर के एक्सपोर्ट का लक्ष प्राप्त हो सका है और मुझे खुसी है कि भारत के लोगों का इस सामर्थ अब दुनिया के कौने कौने में नए बाजारों में पहुँच रहा है जब एक एक भारत वासी लोकल के लिए वोकल होता है तब लोकल को ग्लोबल होते देर नहीं लगती है आईए लोकल को ग्लोबल बनाएं और हमार उत्पादों की प्रतिश्टा को और बढ़ाएं